Hello and welcome to our YouTube channel guys हमने Mental Ability and Reasoning पे सीरीज़ स्टार्ट की हुई है फॉर your post of एक तो आपका जूनियर असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम होने वाला है एडवाइस और पटवारी का आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है तो इन दो पोस्ट के लिए स्पेशली हमने सीरीज़ स्टार्ट की हुई है Mental Ability and Reasoning. तो रीजनिंग पार्ट में आपका एक टॉपिक आता है that is the distance and direction sense, ठीक है। तो इस पर आज हम ये इस लेक्चर का पार्ट वन रहेगा। इसमें मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा कि किस टाइप के, किस पैटर्न के क्वेश्चन जो हैं डायरेक्शन सेंस पे आते हैं। तो एमसीक्यू जो है वो नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे। इस वीडियो में आपको मैं इंफॉर्मेशन दूंगा अबाउट द डायरेक्शन, ठीक है। तो मेन आपको क्या चीज़ें याद रखनी, these are the basics of the direction sense, ठीक है। Usually we have four directions. एक तो आपका ईस्ट होता है जहाँ से सनराइज़ होता है, एक आपका वेस्ट होता है जहाँ से सनसेट होता है, then we have north and south, ठीक है। अगर कोई बंदा ईस्ट डायरेक्शन में देख रहा है तो इसका राइट जो है that is ये जो है इसका राइट है और ये जो है इसका लेफ्ट है। इसी तरह अगर कोई नॉर्थ की तरफ देख रहा है तो ये उसका राइट रहेगा एंड ये उसका लेफ्ट रहेगा। तो ये बेसिक चीज़ आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन जो है इस पैटर्न पे भी आते हैं कि somebody is travelling towards east, फिर वो लेफ्ट की तरफ मुड़ा या राइट की तरफ मुड़ा, तो ये चीज़ें जो है बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। दूसरा जो इसमें आता है आपका that is the cardinal directions, ठीक है। एक तो आपका ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ है, ठीक है। अब ये बीच वाली डायरेक्शन जो है this are the cardinal directions, ठीक है। अगर आप सेंटर में देखोगे यहाँ से आपका ईस्ट आता है और यहाँ से आपका नॉर्थ आता है, तो सेंटर वाली डायरेक्शन जो होगी that will be the north eastern direction, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। इसी तरह ये सेंटर वाली जो है ईस्ट और साउथ के दरमियान ये होगी साउथ ईस्ट डायरेक्शन। इसी तरह यहाँ ये वाली डायरेक्शन जो है it will be south and west, और ये वाली जो है it will be north and west. ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है। कभी कभी जो है आपका क्वेश्चन में जो है आप for example as per the direction of the question यहाँ पे पहुँच जाते हो, तो फिर आपसे पूछा जाता है कि आप किस डायरेक्शन में हो, तो जब आप यहाँ पे पहुँचोगे you are rightly neither in north nor in west, ठीक है। तो एग्जैक्टली आप ना नॉर्थ में हो ना वेस्ट में हो, तो you are in the north and west direction. तो आधा उधर और आधा इधर, दिस इज़ द डायरेक्शन। तो ये डायरेक्शन जो है आपको याद रखनी है। You should know कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन कौन सी है, साउथ ईस्ट डायरेक्शन कौन सी है, साउथ वेस्ट डायरेक्शन कौन सी है, इसी तरह नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन कौन सी है, ये चीज़ भी है आपको याद रखनी है। Next question is, sorry next जो इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें याद रखने वाली है that is the angular movement, ठीक है। एंगल्स का आपको याद रखना है।
देखो, अगर ये आपका ईस्ट है, ये आपका वेस्ट है, ये आपका नॉर्थ है और ये आपका साउथ है, और यहाँ से यहाँ तक जो है ईस्ट से लेकर आपका नॉर्थ तक ये टोटल होता है 90 डिग्री, ठीक है, और इसका हाफ जो है वो होता है 45 डिग्री। इसी तरह ये भी 90, ये भी 90 और ये भी 90, टोटल जो है 90, 90, 90, टोटल एंगल जो है वो होता है 360 डिग्री, ठीक है, 360 डिग्री। अब अगर इसका हाफ होगा that will be 45, इसका भी 45, इसका भी 45, इसका भी 45, half of the 90 is 45 degree, ठीक है। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। देखो ये आपका 90 रहेगा, 45, ठीक है। अगर आप इस तरह जा रहे हो, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो ये चीज़ भी आप याद रखोगे, there are two types of direction, एक क्लॉकवाइज होती है, दूसरी होती है एंटी क्लॉकवाइज। तो जिस तरह से क्लॉक चलता है, ठीक है, क्लॉक जो है इस डायरेक्शन में चलता है, this is the clockwise direction. और एंटी क्लॉकवाइज जो है जो बिल्कुल उल्टा चले क्लॉक से, that is this direction, तो इसको बोलते हैं anti clockwise direction, anti clockwise direction. तो ये होगी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ये होगी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो ये चीज़ भी आप याद रखोगे। एक आप एंगुलर मोमेंट का याद रखोगे कि कौन सा एंगल कितना होता है, तो यहाँ से यहाँ तक जो है 45 होता है और यहाँ से यहाँ तक भी 45। टोटल जो है ईस्ट से लेकर नॉर्थ तक 90 डिग्री होता है, नॉर्थ से वेस्ट तक 90 डिग्री होता है, वेस्ट से साउथ तक 90 डिग्री और साउथ से ईस्ट तक अगेन 90 डिग्रीज, ठीक है। तो ये चीज़ भी जो है आप याद रखोगे, क्योंकि इस पैटर्न पे भी क्वेश्चन आते हैं कि पर्सन जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 145 डिग्री जो है, ये क्या कहते हैं इसको, वो रोटेट करता है इन 145 डिग्रीज या क्लॉकवाइज में या एंटी क्लॉकवाइज में, तो ये भी आपको याद रखना है। The main important question जो आपका डायरेक्शन सेंस में पूछा जाता है that is based on the shadow, ठीक है। तो शेडो के बारे में पूछा जाता है, तो शेडो के बारे में आपको याद रखना है, ठीक है। Number first is the sunrise. जब सनराइज होता है यानी सन जो है वो ईस्ट में होता है, अगर बंदा यहाँ पे उसकी परछाई जो है वो बिल्कुल अपोजिट में होती है, ठीक है, वो बिल्कुल अपोजिट में होती हैं। अगर आ, अगर ये पर्सन जो है ईस्ट की तरफ देख रहा है तो इसकी शेडो जो है वो बिल्कुल वेस्ट की तरफ होगी, ठीक है, वेस्ट की तरफ होगी। ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये क्वेश्चन जो है आपको डिफिकल्ट लगता होगा, लेकिन I will teach you a trick. ये इस डायरेक्शन सेंस का सबसे ईजिएस्ट क्वेश्चन मैं आपके लिए बनाऊंगा, that is the shadow, ठीक है। तो शेडो जो है बहुत सारे बच्चे जो हैं इनको दिक्कत होती है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, लेकिन with a short trick I will let you understand this concept. मैं इसको आ, आप मान के समझो बिल्कुल 10 सेकंड में जो है आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, 10 सेकंड में। वो हम जो हमारा नेक्स्ट वीडियो रहेगा डायरेक्शन सेंस पे, उसमें हम different types of question solve करेंगे जो आपकी डायरेक्शन सेंस पे एग्जाम पेपर में आते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए आप इतना याद रखोगे जो जो मैं यहाँ पे बेसिक आपको बता रहा हूँ।
तो जितने भी एस्पिरेंट्स हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं इस वीडियो के जरिए, प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो सनराइज़ जो होता है आपको सबको पता ही ईस्ट से होता है और डायरेक्शन जो है शेडो की डायरेक्शन वो बिल्कुल अपोजिट में होती है, ठीक है। तो in the morning sun rises in the east, the shadow of any person object follows in the west, follows in the west. तो मॉर्निंग में जो है शेडो होगी वेस्ट में, ठीक है, ये आप याद रखोगे। और इन इवनिंग, अगर आप इवनिंग में हो तो सन जो है वो वेस्ट में होगा, तो शेडो जो है वो ईस्ट में होगी, बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में। तो सन राइज के टाइम जो है शेडो आपकी वेस्ट में होगी और सनसेट के टाइम जो है आपकी शेडो ईस्ट में होगी। तो ये चीज़ भी आप याद रखोगे, ठीक है। एक और main cheese that is the shortest distance. यहाँ पे फॉर्मूला एक यूज़ होती है, that is the Pythagoras theorem. Pythagoras theorem ये भी आपको याद रखनी है किसमें, डायरेक्शन सेंस में, ठीक है। तो ये किस काम आता है, जब भी क्वेश्चन में आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस दिया गया हो, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस दिया गया हो, वहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल क्वेश्चन इस टाइप का आएगा कि एक पर्सन है वो east west north south, person जो है वो ए से स्टार्ट कर रहा है, ठीक है, and he moves towards the eastern direction. उसने जो है टेन किलोमीटर्स वॉक किया, ठीक है, वो पहुंचा यहाँ पे। उसके बाद उसने क्या काम किया, अब यहाँ इस पॉइंट पे जो है बंदा है, उसके बाद उसने ही स्टार्टेड ट्रैवलिंग टुवर्ड्स नॉर्थ, ठीक है, अब वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है and he travelled five kilometres, ठीक है। अब यहाँ से बंदे ने स्टार्ट किया, पहुंचा इस पॉइंट पे, इस पॉइंट से इसने स्टार्ट किया, पहुंचा इस पॉइंट पे। You have to, आपको बताना है कि what is the shortest distance between the initial point and the final, यानी अभी जिस पॉइंट पे ये है और वो पॉइंट जहाँ से इसने स्टार्ट किया। फॉर एग्जांपल ये इसका स्कूल है और ये इसका घर है, ठीक है। तो हमें बताना है कि स्कूल से घर तक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगी, ठीक है। तो दिस इज़ द डिस्टेंस, ठीक है। तो ये यहाँ से आएगा फिर यहाँ से जाएगा, तो this is the longest distance, but shortest distance is this distance, it is A B for example O. तो ये एक राइट ट्रायंगल बनता है, ठीक है, एक राइट ट्रायंगल बनता है, इसी के लिए पाइथागोरस थ्योरम यूज होती है। As per the Pythagoras theorem इसको जो है हाइपोटेन्यूज कहते हैं, and this is known as base and this is known as perpendicular. As per the Pythagoras theorem, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, और h is equal to under root of p square plus b square. ये फॉर्मूला जो है आपको याद रखनी है। यानी जो हाइपोटेन्यूज होता है that is the shortest distance, उसका स्क्वायर जो है वो किसके बराबर होता है, Base square plus perpendicular square. जब हम स्क्वायर को हटाएँगे ये इस साइड जाएगा और ये रूट बन जाएगा, that is hypotenuse is equal to under root of P square plus B square. तो ये फार्मूला जो है आपको याद रखनी है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं इस पैटर्न पे भी आते हैं, ठीक है। तो these are four five patterns. Number first simply आपका क्वेश्चन आता है कि person is moving towards north, then he took a left turn, then again he took a right turn, finally आपसे पूछा जाएगा कि वो किस डायरेक्शन में। ये एक टाइप का क्वेश्चन होता है। तो दूसरा टाइप का क्वेश्चन जो है वो इस टाइप का होता है कि पर्सन जो है उसने पर्सन जो है उसने नाइन्टी डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उसने मूवमेंट की या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। तो फाइनली जो है वो किस डायरेक्शन में फेस कर रहा है, ये दूसरा टाइप होता है। एक तो सिंपली आपका डायरेक्शन पूछा जाएगा आ, आ, कि बंदा जो है वो पहले नॉर्थ की तरफ जाता है, फिर लेफ़्ट राइट टर्न करता है फाइव सिक्स किलोमीटर्स और टेन किलोमीटर्स, तो फाइनली एक पॉइंट पे वो पहुंच जाता है। तो उस पॉइंट पे जो है हमें उसकी डायरेक्शन फाइंड आउट करनी होती है। वो एक दूसरा ये है कि आपसे जो है एंगल मूवमेंट होती है इसमें, ठीक है, क्लॉकवाइज है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ये दूसरा टाइप होता है। और तीसरा टाइप जो है आपका पाइथागोरस थ्योरम पे आ सकता है, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम पे आ सकता है कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आपसे पूछी जाए। चौथा जो है that is the main जो है that is the shadow, ठीक है, शेडो टाइप। तो ये तीन चार टाइप हैं, इन पे हम क्वेश्चंस करेंगे। तो नेक्स्ट जो इसका वीडियो होगा that will be based on all these types. जो भी आपके एग्जाम पैटर्न में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी पैटर्न के हिसाब से यूजुअली जो है डायरेक्शन सेंस पे यही दो चार क्वेश्चन आते हैं, इन्हीं में से कोई ना कोई क्वेश्चन आता ही आता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये है पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है, ए सी यानी hypotenuse square is equal to A B square plus B C square, that is perpendicular square plus base square. आप यहाँ पे जो मैंने अभी आपको पढ़ाया, तो पाइथागोरस थ्योरम जो है आपको अच्छे से याद रखना है, ये आपकी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में काम आएगा। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स भी दी हुई है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो थोड़ा सा मैं आपका यहाँ पे फिर से रिवाइज़ करने को करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो सनराइज जो है it is from the east and sunset is from the west. तो डायरेक्शन बिल्कुल बेसिक हैं, ये आपकी ईस्टर्न डायरेक्शन होती है, ये आपकी वेस्टर्न होती है। नॉर्थ साउथ लेफ्ट राइट आपको याद रखना है यहाँ पे। दूसरी चीज़ आपको क्या याद रखनी है, कार्डिनल डायरेक्शन, जैसे आपका नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ वेस्ट है, साउथ वेस्ट है, साउथ ईस्ट है, ठीक है, नंबर टू। तो नंबर थ्री आपको क्या याद रखना है, एंगुलर मूवमेंट्स, एक क्लॉकवाइज में और दूसरा एंटी क्लॉकवाइज में, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए कि यहाँ से ईस्ट से नॉर्थ तक कितना एंगल है या नॉर्थ से वेस्ट तक कितना एंगल है। तो जब आपको पता होगा कि कितना एंगल है तभी आप जो है मूवमेंट कर सकते हो एज़ पर द क्वेश्चन. तो चौथा पॉइंट जो है शेडो, शेडो आपको याद रखना है कि सनराइज़ के टाइम जो है शेडो वेस्ट में होती है और सनसेट के टाइम शेडो जो है वो ईस्ट में होती है। इसके अलावा आपको याद रखना है that is the shortest distance formula, that is the Pythagoras theorem, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम।
तो ये दो चार चीज़ें जो हैं आपको याद रखनी है। टुमारो मॉर्निंग में आपका लेक्चर आएगा एट अराउंड टेन ए एम, आप रेडी रहना। उसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे इन्हीं दो चार पैटर्न्स पे, और हम जो कुछ प्रीवियस पेपर्स भी हुए हैं तो उन क्वेश्चंस को भी हम वहाँ पे लेंगे। तो this was all about this lecture. I hope आपको हमारा कंटेंट पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.